देखिए, जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी में अंतर्कलह की स्थिति पैदा हुई है, वो हुई है आम चुनावों के बाद। आम चुनावों में जब भारतीय जनता पार्टी समाजवादी पार्टी से हार जाती है तो उसके बाद अगर आ, सबसे पहले अपनी ही सरकार के खिलाफ कोई आवाज उठाता है तो वो है anupriya patel।
देखिए, उत्तर प्रदेश की बात करें राहुल, तो कई तरह की चीज़ें ऐसी नजर आती हैं जो बहुत फंसी हुई दिखाई देती हैं। बीजेपी के एंगल से अगर आप देखें तो बीजेपी खुद भी इतनी कॉन्फिडेंस नजर नहीं आ रही जितना अब तक आती रही है। उसकी कई वजह सामने कि केशव प्रसाद मौर्य की बात करें कि वो जिस तरह से बगावती तेवर दिखा रहे हैं, इसके अलावा ब्रजेश पाठक हो, हो या कोई और नेता बीजेपी की हो, लगातार आपस में तनातनी का माहौल बन रहा है।
चुनाव चुनाव चाहे उपचुनाव हो, चुनाव निकाय चुनाव हो, चुनाव विधानसभा के या चुनाव लोकसभा के, हर एक चुनाव में हार और जीत तय करती है कि राजनीतिक पार्टियां आखिरकार कहां पर खड़ी हैं और इन्हीं चुनावों से तय होता है कि जनता का विश्वास इन राजनीतिक पार्टियों पर कितना है। लेकिन इन दिनों हम ये देख रहे हैं कि जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में होने वाले उपचुनाव से पहले बीजेपी में जो सहयोगी पार्टियां हैं वो सीट बंटवारे को लेकर बीजेपी से दो दो हाथ कर रही हैं। यहां पर अगर देखा जाए तो सीट शेयरिंग का मामला बीजेपी में फंस रहा है, तो वहीं समाजवादी पार्टी की ये कोशिश है कि किसी भी तरीके से इस उपचुनाव में जीत हासिल की जाए। उपचुनाव जो कि 10 सीटों पर होने वाला है, लेकिन सबसे बड़ी और प्रमुख सीट जो है वो अयोध्या की मिल्कीपुर सीट है। यही वो सीट है, अयोध्या ही वो जगह है जहां से बड़ा झटका, बड़ा सदमा बीजेपी को लगा। लेकिन यहां की एक जिम्मेदारी जब Yogi आदित्यनाथ ने ली, उन्होंने कहा कि कांटों से सजा हुआ ताज वो खुद पहनेंगे, यानी कि अगर जीत की जिम्मेदारी उनकी है तो हार की जिम्मेदारी भी उनकी रहेगी। और उन्होंने तय कर लिया कि मिल्कीपुर, मिल्कीपुर से जीत के बाद यहां से एक नया इतिहास बीजेपी लिखती नजर आएगी। हालांकि बीजेपी चुनाव जीतने के लिए कोशिश तो कर रही है, लेकिन उन सहयोगी पार्टियों का क्या जिनमें जयंत चौधरी, anupriya patel, Sanjay Nishad, ये तमाम जो नेता हैं ये सीट शेयरिंग को लेकर कह रहे हैं कि हमें ज्यादा सीटें चाहिए। बीजेपी इसके लिए तैयार नहीं है, तैयार नहीं है तो क्या बीजेपी में बगावत हो सकती है? हालात इस तरीके के बन सकते हैं। और समाजवादी पार्टी का जिक्र करना जरूरी है क्योंकि समाजवादी पार्टी के प्रमुख अखिलेश यादव का यह कहना कि सौ लाइए सरकार बनाइए, तो क्या इन सहयोगी पार्टियों को भी समाजवादी पार्टी अपने साथ जोड़ लेती है तो इसका फर्क पड़ता नजर आएगा। इसी मुद्दे पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं हमारे खास सहयोगी अमन सर मौजूद हैं। अ, अमन सर, जो स्थिति उत्तर प्रदेश की हम देख रहे हैं कि अ, मिल्कीपुर सीट समाजवादी पार्टी के लिए भी अहम है, बीजेपी के लिए भी अहम है। मोइन खान का जो मुद्दा आया उसके बाद ये सीट समाजवादी पार्टी के लिए फंस रही है। लेकिन क्या जो बीजेपी की सहयोगी पार्टियां हैं, जयंत चौधरी पहले समाजवादी पार्टी के साथ थे, तो अगर सीट शेयरिंग का जो मुद्दा है, समाजवादी पार्टी ये राजी हो जाती है कि हम जितनी ये जो सहयोगी पार्टियां हैं इनको सीटों में अच्छा खासा जो है बढ़त देंगे या सीटें इनको ज्यादा देंगे, तो क्या ये जो बीजेपी की सहयोगी पार्टियां हैं ये आने वाले समय में समाजवादी पार्टी के साथ आती नजर आएंगी?
देखिए, उत्तर प्रदेश की बात करें राहुल, तो कई तरह की चीज़ें ऐसी नज़र आती हैं जो बहुत फंसी हुई दिखाई देती हैं। बीजेपी के एंगल से अगर आप देखें तो बीजेपी खुद भी इतनी कॉन्फिडेंस नज़र नहीं आ रही जितना अब तक आती रही है। उसकी कई वजह सामने कि केशव प्रसाद मौर्य की बात करें कि वो जिस तरह से बगावती तेवर दिखा रहे हैं, इसके अलावा ब्रजेश पाठक हो, हो या कोई और नेता बीजेपी की हो, लगातार आपस में तनातनी का माहौल बन रहा है। इसी चीज़ को देखते हुए समाजवादी पार्टी को ऐसा लग रहा है कि अगर दस बारह सीटों पर जो उपचुनाव होता है उसमें वो अपनी जीत दर्ज कर सकते हैं। इसीलिए तमाम सारी सीटों के ऊपर रणनीति बन रही है, तमाम सारी सीटों के ऊपर नाम तय हो रहे हैं और एक के बाद एक जो कह सकते हैं कि इंडिया गठबंधन है वो काफ़ी मजबूत होता हुआ दिखाई पड़ता है। राहुल गांधी और अखिलेश यादव के बीच में जो खबरें हैं कि उनके बीच में जो सीट शेयरिंग का मसला है वो भी सुलझ चुका है। तो ऐसे में बीजेपी के ऊपर दबाव इस बात को लेकर है कि किस तरह से वो सीट शेयरिंग का मसला सुलझाएंगे, किस तरह से जो सहयोगी दल हैं उनको मना पाएंगे। कभी संजय निषाद कोई सीट मांगते हैं, कभी एक तरह से कहा जाए कि जो जयंत चौधरी वो तीन चार सीटें मांगते हैं। तो तमाम सारे जो सहयोगी दल हैं, ओ पी राजभर भी अपनी बारे में बात कहते हुए नजर आते हैं। तो कई जो सहयोगी दल हैं वो अपना अपना हित साधने का काम कर रहे हैं। ऐसे में जो बीजेपी है उसके लिए मुश्किल होगा कि किस तरह से इसका हल निकाला जाए, किस तरह से अपनी स्थिति मजबूत की जाए, क्योंकि बीजेपी को उम्मीद है कि अगर दस में से सात आठ सीटों पर चुनाव लड़े और ऐसे में अगर छः सात सीटें वो जीते तो अपना खोया हुआ सम्मान वापस पा सकते हैं उत्तर प्रदेश में। लेकिन अगर बीजेपी के लिए यहाँ पर कोई एक दो सीटों पर जीत होती है तो फिर ये कहा जाएगा कि भाई जो ज, अब तक उनको जन संग्रह मिलता रहा है, जनमत उनके पक्ष में रहा है, वो उनसे छिटक कर अब सपा और कांग्रेस के पक्ष में चला गया है।
जी और सर एक छोटा सा और सवाल रहेगा। आ, हमने उत्तर प्रदेश की जनता का मूड देखा लोकसभा चुनाव में किस तरीके से समाजवादी पार्टी के साथ वो खड़े नजर आए, लेकिन समाजवादी पार्टी पे अब दाग भी लगे हैं, जैसे मोइन खान या लखनऊ के गोमती नगर में जो घटना हुई उसमें जो लोग पकड़े गए वो कुछ यादव हैं तो कुछ मुसलमान समुदाय के लोग हैं। तो क्या जो जनाधार है जनता का वो बदला है बीजेपी को लेकर, या अभी भी समाजवादी पार्टी के प्रति ही उनका लगाव, या अगर मैं बात करूं तो समाजवादी पार्टी की तरफ ही वो देख रहे हैं?
देखिए, जो हादसे होते हैं, जो घटनाएं होती हैं, जो चीज़ें होती हैं, वो एक अलग तरह का विषय हो जाता है। और जाहिर बात है कि अखिलेश यादव को मोइन खान वाले मसले पर नहीं बोलना चाहिए था। देखिए, जो भी दोषी है उसको कानून के हिसाब से सज़ा होनी चाहिए अगर उसने कुछ गलत किया है, और अगर नहीं किया तो सज़ा नहीं होगी। ऐसे में अपना पक्ष रख के कहीं ना कहीं आप ये बताना चाहते हो कि आप जो आरोपी है उसके साथ में खड़े हुए, तो ये मैसेज वाकई में गलत गया है। अखिलेश यादव और तमाम समाजवादी पार्टी के जो, के जो नेता हैं, उनको ये सोचना चाहिए कि जो भी अपराधी है, जिसने भी गलत किया है, उसके साथ में खड़े होने से उनकी छवि पे भी कहीं ना कहीं नुकसान पहुंचेगा। लेकिन रही बात इसकी कि देखिए, पुलिस अपना काम कर रही है। अब उस मामले में कई टेस्ट भी हुए हैं, आने वाले दिनों में कई चीज़ें सामने आएंगी, जांच चल रही है, तो इसको लेकर एक अलहदा मसला। लेकिन हाँ, ये बात आपने सही कहा कि अगर यहाँ पर बीजेपी को कमबैक करना है तो यहाँ पर अपनी स्थिति मजबूत करनी पड़ेगी और साथ में ये मुद्दे क्या उसको फायदा पहुंचाते हुए नजर आएंगे, ये तो खैर चुनाव के बाद पता लगेगा। लेकिन देखिए राहुल, अगर हम जो लोकसभा चुनाव के बाद जो उपचुनाव हुए उसको भी देखें तो तकरीबन चौदह सीटों पर उपचुनाव हुए और वहां पर ग्यारह सीटों पर जो इंडिया गठबंधन है वो जीत दर्ज करते हुए नजर आए, एक या दो सीटों पर बीजेपी को जीत मिली। तो आप समझ सकते हैं यहाँ पर बीजेपी की जो ताकत एक समय हुआ करती थी वो अब लगातार उसकी कमजोरी बनती जा रही है। अब ऐसे में उपचुनाव बीजेपी के लिए मौका है कि यहाँ पर खुद को रीस्टैब्लिश करे। भाई सपा के लिए, कांग्रेस के लिए एक मौका है कि इन सीटों को जीतकर कहीं ना कहीं वो जो परचम उन्होंने उत्तर, जो उत्तर प्रदेश में फैलाया जीत का, उसको बुलंद करते हुए नजर आए। अब ये बड़ी आ, मेरे ख्याल से बड़ा टक्कर का मुकाबला होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर दोनों ही तरफ से, चाहे एनडीए की बात करें या इंडिया गठबंधन की बात करें, दोनों ही तरफ से जीत के दावे किए जा रहे हैं। लेकिन अब आने वाले दिनों में जब परिणाम सामने आएंगे, चुनाव होंगे, उसके बाद पता चलेगा कि उत्तर प्रदेश में वाकई किसकी तरफ जनता का झुकाव है।
बहुत बहुत शुक्रिया सर। और देखिए बारीकी से सर ने समझाया और ये बताया कि जो मुद्दे होते हैं वो चुनाव पर असर डालते हैं और हमने देखा है कि उत्तर प्रदेश में बीजेपी से जुड़े जितने भी मुद्दे थे उनका असर देखने को चुनावों में जाहिर तौर पर देखने को भी मिला है। तो क्या अगर मैं बात करूं उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी और बीजेपी के बीच जो स्थितियां बन रही हैं, क्या बीजेपी 10 सीटों को आसानी से जीत ले जाएगी या माता प्रसाद पांडे को जो बड़ी जिम्मेदारी दी गई समाजवादी पार्टी की तरफ से, ये एक खेल बिगाड़ेगा ब्राह्मण वोट बैंक? हमारे साथ हमारे और भी सहयोगी मौजूद हैं, शालिनी हमारे साथ मौजूद हैं और लगातार अगर मैं बात करूं तो शालिनी बिहार, उत्तर प्रदेश, इन दोनों राज्यों को जिस तरीके से कवर कर रही हैं वो ये बताता है कि कितनी बड़ी बात तो है। लेकिन अगर मैं शालिनी ये बात करूं उत्तर प्रदेश में जो 10 सीटों पर उपचुनाव होने वाले हैं, लेकिन कहीं ना कहीं अ, समाजवादी पार्टी और बीजेपी के बीच जो स्थिति इस वक्त देखने को मिल रही है, क्या माना जाए कि बीजेपी की जो सहयोगी पार्टियां हैं वो कहीं ना कहीं बीजेपी से नाराज नजर आ रही हैं, चाहे वो नजूल संपत्ति का मामला हमने देखा, नेम प्लेट का जो हमने मामला देखा, तो क्या बीजेपी की सहयोगी पार्टियां अगर बीजेपी से अलग होकर समाजवादी पार्टी की तरफ चली जाती हैं तो इसका कितना बड़ा फायदा समाजवादी पार्टी को दिखता नजर आएगा?
देखिए, जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी में अंतर्कलह की स्थिति पैदा हुई है वो हुई है आम चुनावों के बाद। आम चुनावों में जब भारतीय जनता पार्टी समाजवादी पार्टी से हार जाती है तो उसके बाद अगर आ, सबसे पहले अपनी ही सरकार के खिलाफ कोई आवाज़ उठाता है तो वो है anupriya patel। Anupriya Patel आरक्षण का मुद्दा उठाती हैं, जबकि ये कहा जाता है कि इससे पहले आरक्षण का मुद्दा आ, कभी भी anupriya patel ने इस मुद्दे को लेकर बात नहीं की, लेकिन जैसे ही anupriya patel को रॉबर्ट्सगंज से हार का सामना करना पड़ता है, मिर्जापुर भी जीत दर्ज करती हैं, लेकिन काफी जद्दोजहद के बाद, काफी मेहनत करने के बाद यहाँ पर मिर्जापुर पर जीत हासिल कर पाती है। तो ऐसे में उन्हें आरक्षण का मुद्दा तब नजर आता है जब उन्हें खतरा सताता है कि उनकी सियासत में अब कहीं ना कहीं खतरा मंडरा रहा है।
तो ऐसे में anupriya patel पत्र भेज देती हैं। जब उस पत्र का जवाब उन्हें मिल जाता है तो दोबारा पत्र भेजती हैं तो टोल को लेकर। तो ऐसे में यही देखा गया कि anupriya patel ने जब आवाज उठाई है उसके बाद कई ऐसे नेता हैं, कई ऐसे विधायक हैं जो भारतीय जनता पार्टी पर आ, उनके खिलाफ जाकर आ, ये कह सकते हैं कि आवाज उठाते हुए नजर आए, कई ऐसे आरोप लगाते हुए नजर आए। जिन नेताओं ने कभी भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ नहीं बोला वो नेता भी बोलते हुए नजर आए। केशव प्रसाद मौर्य की भी नाराजगी देखने को मिली। तो ऐसे में ये कहा जा सकता है कि अगर तमाम जो नेता अभी नाराज चल रहे हैं भारतीय जनता पार्टी से या जो दल भारतीय जनता पार्टी से जुड़े हुए हैं अगर वो अलग होकर समाजवादी पार्टी में जाते हैं तो इस बार कयास तो आम चुनावों के नतीजे के बाद से ही लगाया जा रहा है कि विधानसभा चुनाव में इस बार बड़ा खेल हो सकता है, सरकार बदल सकती है, बीजेपी की जगह समाजवादी पार्टी की सरकार बन सकती है और मुख्यमंत्री की गद्दी पर अखिलेश यादव विराजमान होते हुए दिखाई दे सकते हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया। और देखिए, सबसे अहम बात और महत्वपूर्ण बात मैं अगर कहूं, मिल्कीपुर सीट बहुत अहम मानी जाती है, फूलपुर कटेहरी जैसी सीट बहुत अहम मानी जाती है, लेकिन क्या जो जिम्मेदारी Yogi आदित्यनाथ ने तमाम अपने इन मंत्रियों को दी है, क्योंकि अगर हम देखें तो ये कहीं ना कहीं Yogi आदित्यनाथ के लिए चुनौती, चुनौती केशव प्रसाद मौर्य के लिए भी, क्योंकि उत्तर प्रदेश में बीजेपी के अंदर जिस तरीके के हालात बने ये किसी से छुपा नहीं है। तो क्या अगर उत्तर प्रदेश का ये जो उपचुनाव है यहां पर बड़ी जीत भारतीय जनता पार्टी हासिल कर लेती है तो यहां से इनका रास्ता क्या 2027 के लिए वाकई आसान हो जाएगा? और अगर आसान हो जाता है तो क्या माना जाए कि समाजवादी पार्टी को फिलहाल अभी और इंतजार उत्तर प्रदेश में खुद को मजबूत करने के लिए करना होगा या रुकना होगा? आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।